हेलो सो टेक्नेरों में आप लोग का स्वागत है और आज इस वीडियो में हम उन्बॉक्सिंग करेंगे इन्फिनिक्स के नोट 5 स्टाइलस की है जी हाँ इन्फिनिक्स ते आज अपना एक नया बजट स्मार्टफोन लाँच कर दिया है और इसकी जो प्राइस रखी गई है वो 15,999 की है जी हाँ क्या बता होगा कि अगर आप ये फोन में ये स्टाइलस का इस्तेमाल करते तो बहुत जगाओं पर आपका काम बहुत आसान हो जाएगा और बहुत सारी फन एक्टिविडीज भी आप इससे कर सकते है यहाँ पर इसके अलावा भी इसके जो स्पैक से काफी दंदार है जो मै ये बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए तो बॉक्स अब देखेंगे आपको कुछ तरह के का मिलता है सामने लिखा है इन्फिनिक्स नोट फाइफ स्टाइलस और उपर की तरफ देखेंगे 4GB की रैम यहाँ पर रिमेनिंग स्पेसिफिकेशन जो दी गई है सबसे बिल आप देखेंगे यहाँ पर X-Pen जो लिखा गया है मतलब ऑविसली इसका जो स्टाइलस है उसका जुनाम है वह X-Pen है और साथ में अगर आप बाजू में देखेंगे तो लिखा है 5.93 इंच की आपको इस फ्लैश मिलती है और यह जो कैमरा ही यह AI वाला कैमरा है आपको इसमें सीन डिटेक्शन वगरा भी जो मिल जाती है साथ में आपको यहाँ पर 16 मेगापिसल की सेलफी मिलती है इसमें F2.0 का अपर चरह यहाँ पर आप लोको सॉफ्ट LED फ्लैश भी मिलती है सामनी की तरफ त इसकी जो मैक्स आउटपुट है वो आप लोको 12W 1.5M के पर जो देखने को मिलती है जो मेरे साब से काफी कूल है और साथ में आपको यहाँ फुल मेटल बॉड़ी हाँ पर मिलती है फोन का जो बिल्ड है वो बहुत ही कमाल का है काफी डूरेबल है और एक पूरी मेटल इसमें हाई ग्राफिक्स में खेल सकते हैं आपको हलका हलका लैग और कही नजर आ जाएगा लेकिन गेंप्ले आपका काफी स्मूध रहेगा वो एक्स्पीरियंस आपका बिल्कुल भी खराब नहीं होगा साथ में पबजी भी आप इसके अंदर मीडियम ग्राफिक्स के अं अंबॉक्सिंग शुरू करते हैं और यहां पर सबसे पहले आप देखेंगे आपको आपका फोन यहां पर दिखाई देता है और हम इसको बाहर निकाल देते हैं और यहां पर देखेंगे इसके उपर आप लोग को सारी हाइलेटिंग फीचर यहां पर दी गई है और फोन आ जो budget में काफी अच्छी बात है और आप लोग को एक screen protector भी यहाँ पर जो देखने को मिल जाता है उसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक back case मिलता है अच्छी बात है कि आपको यहाँ पर एक back case भी provide किया है उसके बाद आपको flat type यहाँ पर micro USB cable मिलते है कुछ इस त charge कर देगा जो मेरे सबसे बहुत ही अच्छी बात है 4000 इमिज की वैटरी और वन है और आपका काम तो यहाँ पर पूरा हो चुका है यह बॉक्स कंटेंट और फटा वट से हमारे फोन की तरफ सबसे पहले यहाँ पर प्लास्टिक को हटा देते हैं और यहाँ पर अगर मैं ब और लाश्ट मेंगर आप देखेंगे तो यह वाला जो है यहाँ से आप जो अपने X-Pen को स्टाइलिस को बाहर निकाल सकते हैं यह जो X-Pen है आप इसको अंदर जब डालते हैं तो 20 सेकंड में वो यहाँ पर आपको 90 मिनिट टक का जो वो बैक अप देता है मतलब यह चार् लगा सकते हैं राइट सेट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप लोग को वॉल्यूम आप और बटन मिलता है लेकिन पावर बटन के अगर आप डिजाइन देखेंगे तो उन्हें तुरह सा टेक्च्चर एट किया है ताकि आप लोग को डिफ्रेंशिट हो वॉल् अगर बटन को बूट कर देखेंगे तो आप लोग को बहुत ही कमाल की मिलती है एक IPS डिस्पे और मैंने वैसे ब्रैटन सुल नहीं रखा हूँ देखेंगे मैं में में मीडियम पर सेट किया हूँ उसके बाउजुद में अगर आप डिस्प्ले देखेंगे तो डिस्प्ले आपको बहुत ही कमाल का मिलता है और मैं आप सबसे पहले सेटिंग्स में जाता हूँ आप लोगों को Android वर्शन बता रहता हूँ तो सिस्टम में जाते हैं अब आउट में जाते हैं और आप देखेंगे Android 8.1.0 है और एक और और ऊठाय। अच्री बात है कि इंप्र le heav का मिलता है यहां पर कुछ टरी करने का मिलता है आप देखेंगे अपने हैं इस अपने फॉन का कफी फास्ज चलता है बोट ही यहां पर सभसें बड़ी बात यह एक आपको इसotype का मिलता है जिसके अंदर आप अंदर आ 096 का जो pressure sensitivity मिलती है जो आपको Samsung Galaxy Note 9 की device में देखने को मिला था तो यहाँ पर इस तरही की से इसको जो निकाल सकते हैं और सबसे पहला जो feature यह है कि आप अगर इसको lock screen से ही यहाँ पर बाहर निकालते हैं और lock screen के उपर से ही आप लिक सकते हैं और उसको save कर सकते हैं तो यह मुझे काफी cool लगा है यहाँ पर उसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर इनका खुद के dedicate application मिलता है X note करके जिसके नदर आप आपके बहुत सारी चीज़े जो वो कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर यह एक air command के साथ में आपको यह stylus मिलता है आप देखेंगे जिसी में यहाँ पर लिके जाता हो यह automatically highlight हो जाता है उसके अंदर आप देखेंगे आपको बहुत सारे multi features मिलते हैं यहाँ पर आप note create कर सकते हैं आप आके यहाँ पर जो चाहे वो लिख सकते हैं और यहाँ पर अलग अलग तरीकी की pen और size और eraser और अलग अलग colors मिलते है text format वगरा आप सब कुछ आप यहाँ के चेंज कर सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर take screenshot यह तोड़ा सा cool लगा है मुझे अगर मैं यहाँ पर screenshot लेता हूँ इस page का screenshot ले लेगा फिर आपको select करना है किस तरीके का screenshot लेगी मैंने square में लिया मैंने screenshot इस part का ले लिया और उस पर मैं doodle कर सकता हूँ इस तरीके से और save करके उसको बेज सकता हूँ तो emergency में अगर आपको किसी का screenshot लेना है आपने ले लिया उसके उपर अगर आपको feedback देना है या कुछ चीज़े बता कि किसी को बेजना है तो आप लिख सकते इस तरीके से और सामने ले परसन को बेज सकते है तो यह मुझे वैसे काफी cool लगा है और यहाँ पर finally आप लोग को मिलती है painting यहाँ पर painting यह जो यह बहुत ही कमाल का है आप देखेंगे अलग-अलग तरीके कि आपको यहाँ पे pen brush यह वो सारी चीज़े मिल जाती है आप select कर सकते है size select कर सकते हैं उसके बाद आपको अलग-अलग colors मिलते और उसके बाद आप आके जो painting करना है आप यहाँ पर कर सकते हैं वैसे आप देखेंगे यहाँ पर यह वाला painting मेरी wife ने बनाई है आप देखेंगे काफी beautiful लग रहा है उन्होंने junk food का जो कुछ बनाया था उसके बाद अगर कि आप लोग इसके अंदर जो भी चीज लिखते हैं वो Hindi में लिखो या फिर English में लिखो वो automatically इसको transliterate कर देगा और वो text में उसको convert कर देगा तो मेरे साब से एक बहुती cool चीज है आपने जल्दी जल्दी में कुछ भी लिख दिया टैप किया वो automatically इसको text में convert कर दिया फ December के अंदर आपको OTA update ड्वारा जो मिल जाएगा मैं वैसे planning कर रहा हूँ एक dedicated वीडियो बनानी की जहां पर मैं आप लोग को इसके stylus के बारे में बताऊंगा कि आप इसमें क्या कुछ खास कर सकते हैं तो शायद से आप लोग को एक video बनाके में दे दूँगा जिसमें आप आप फाइनली कैमेरा बता लेता हूँ आप देखेंगे आपको 16 Megapixel का rear facing camera है और आप देखेंगे जैसिक में आप सका तक Google Lens भी आपको मिलता है जो काफी कूल है आप इस तरह के से continue करके स्टार्ट करके Google Lens का भी आप यहां पर फाइदा उठा सकते हैं तो यहां पर मैं आ आप यहां पर फाइदा यहां पर अच्छी तरीके से उठा सकते हैं तो इतना ही है दोस्तों इस वीडियो के अगर आपको वीडियो पसना तो जरूर्स इस वीडियो को लाइक करिए मैं फीचर में आप लोगों के ऐसे यूसी अप्लेट करता हूंगा और आप लोगों को ए